नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर एक नए वीडियो के साथ मैं हूं जी जायसवाल। आप देख रहे हैं Target is possible. जितने भी कॉमन सर्विस सेंटर संचालक हैं उन लोगों के मन में आज भी कन्फ्यूजन बना हुआ है कि वे लोग इस लॉकडाउन के दौरान कॉमन सर्विस सेंटर खोलेंगे या नहीं खोलेंगे। इसके संबंधित मैं आप लोगों को कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी देने वाला हूं। इसके अलावा पूरे भारत में कहीं पर भी आप अगर आधार यूसीएल पे कार्य कर रहे हैं तो क्या आप अपने सेंटर को ओपन करके किसी भी कस्टमर के डेटा में अपडेट कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, इसके संबंधित भी जानकारी आपको मिलने वाली है इस वीडियो के माध्यम से। इसके अतिरिक्त CSC के माध्यम से एक नई ऑफर चल रही है, अगर आप लोग चाहते हैं उस ऑफर का लाभ लेना तो भी आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक वॉच कीजिए। इसके अतिरिक्त ऐसे CSC-VLE जिन्होंने अभी तक Target is possible के इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे दोस्तों, कॉमन सर्विस सेंटर क्या लॉकडाउन में खुलेंगे या नहीं खुलेंगे, इसके संबंधित जानकारी आप लोग यहाँ पे ले लीजिए। यहाँ बताया गया है कॉमन सर्विस सेंटर लॉकडाउन में नहीं होंगे बंद, घर से बाहर जाने के लिए बनवा सकेंगे अपना पास। तो नीचे आपको देंगे लॉकडाउन के दौरान घर से निकलने के लिए पास जरूरी किया गया है। लॉकडाउन के दौरान कॉमन सर्विस सेंटर पर काम सुचारू रूप से चलता रहेगा। कॉमन सर्विस सेंटर पर लॉकडाउन के दौरान सभी सुविधाएं मिलेंगी, लेकिन सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखना होगा। इन सेंटरों के माध्यम से ग्रामीण व शहरी इलाकों के लोगों को विभिन्न योजनाओं की जानकारी व जन धन खाते से निकासी हो या फिर कोई योजना पंजीकरण सहित अनेक सुविधाएं मुहैया कराई जाती हैं। शहरी इलाके में सभी कॉमन सर्विस सेंटर नहीं खोले जाएंगे। तो यहाँ पे आप लोग देख लीजिए, शहरी इलाकों में सभी कॉमन सर्विस सेंटर नहीं खुलने वाले हैं। इसके अतिरिक्त जो सेंटर बैंकिंग कार्य से जुड़े हुए हैं वही खुलेंगे, जबकि ग्रामीण इलाकों के सभी सर्विस सेंटर खुलेंगे, लेकिन उन्हें कोविड गाइडलाइंस की पालन करना होगा। क्या-क्या सुविधाएं मिल सकेंगी यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। कॉमन सर्विस सेंटर पर सभी प्रकार के बीमे, बिजली बिल भुगतान, पैसे निकालने के संबंध, टेलीमेडिसिन के जरिए लोगों को चिकित्सा परामर्श, passport apply, PAN card, Ayushman card और आदि सुविधाएं दी जाएंगी। तो यहाँ पे बता दिए गए हैं। इसके अलावा यहाँ पे क्या बताया गया है, CSC करेगा जरूरी सामान की होम डिलीवरी। तो आप लोगों को पता होगा कि CSC भी इस तरह के कार्य पहले से ही कर रही है, तो अगर आप लोग चाहें तो CSC से इस तरह के हेल्प भी ले सकते हैं। लेकिन यहाँ पे इम्पोर्टेंट बात होती है कि क्या आपके राज्य में, आपके ज़िले में कॉमन सर्विस सेंटर खुलेंगे या नहीं खुलेंगे। तो इसके भी संबंधित आप लोग सेंटर खोलने से पूर्व अपने CSC के डिस्ट्रिक्ट मैनेजर से लेटर हेड अपने व्हाट्सअप के माध्यम से या फिर ईमेल के माध्यम से मंगवा लीजिए। अगर वहाँ पे अलाउ है कि हाँ आप अपने कॉमन सर्विस सेंटर खोल सकते हैं तो उसका प्रिंट आउट अपने सेंटर के बाहर तथा अंदर जरूर चिपकाएं।
अगर आपके ज़िले के डिस्ट्रिक्ट मैनेजर के द्वारा ऐसी कोई बात नहीं कही जाती है तथा किसी भी तरह का परमिशन नहीं मिलता है तो आप अपने कॉमन सर्विस सेंटर को नहीं खोलेंगे, अन्यथा आपके ऊपर जो भी कार्रवाई होगी उसे आपको स्वयं झेलना होगा। इसके अतिरिक्त हम लोग यहाँ पे बात करेंगे आधार सेवा केंद्र यानी आधार अपडेट सेंटर को लेकर। तो यहाँ पे भी सेम वही प्रक्रिया लागू होती है। अगर आपके पास कोई परमिशन लेटर हो जिससे कि आप अपने आधार अपडेट के कार्य कर सकते हैं तो आप लोग उस लेटर को अंदर तथा बाहर, इसके अतिरिक्त कोविड नाइन्टीन के जो भी गाइडलाइंस है उनका पालन करते हुए आप लोग आधार अपडेट के संबंधित कार्य को कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास किसी भी तरह का कोई परमिशन नहीं है तो आप लोग आधार के संबंधित या फिर बैंकिंग के संबंधित किसी भी कार्य को करने से बचें, अन्यथा जो भी समस्याएँ उत्पन्न होंगी वे आपको स्वयं झेलना पड़ेगा। अब आगे आपकी मर्जी कि क्या आपको सेंटर खोलना है या नहीं खोलना है। खोलना है तो क्या आपके पास परमिशन है तो आप खोल लीजिए, नहीं है तो बंद करके घर में ही रहिए। चलिए अब नेक्स्ट हम लोग जानकारी लेते हैं लोग यहाँ पे डीजी नेम के संबंधित। यहाँ पे दोस्तों बताया गया है कि अगर आप 50% डिस्काउंट के साथ ऑन बाइंग 5 डोमेन, अगर आप 5 डोमेन बाय करते हैं तो एक डोमेन फ्री मिलेगा। तो ये कोई विशेष ऑफर नहीं है, इसको यहीं पे हम लोग छोड़ते हैं लोग। अब चलते हैं लोग अगले ऑफर की तरफ। ये भी ऑफर आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। अगर आप 2500 एलपीजी रिफिल बुक करते हैं डीएसपी के माध्यम से तो यहाँ पे टॉप 5 वीएलई को पिन पैड डिवाइस बिल्कुल मुफ्त दी जाएगी। अगर आप इस तरह के कार्य पहले भी कर चुके हैं तो इस महीने में आप लोग जमकर कीजिए कि क्या, ताकि आप 2500 के ऊपर जा सके, जिसमें कि आपको एक पिन पैड डिवाइस बिल्कुल मुफ्त में दी जाएगी। इसका जो इसका जो प्राइस है पिन पैड डिवाइस का लगभग 24 या 2500 के आसपास है, तो उतना रुपये का आपको बेनिफिट होने वाला है। इसके अलावा यहाँ पे आप लोग देखेंगे फर्स्ट मई से 31 मई 2021 तक चलेगा। इसके अलावा नेक्स्ट ऑफर आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं C S C telemedicine consultation, जो कि बिल्कुल फ्री में है। पहले चार्ज ली जाती थी, लेकिन यहाँ पे ये सर्विस बिल्कुल फ्री में आपको दी जाएगी। यहाँ पे देखेंगे ऑफर वैलिड मई इकतीस 2021 तक ही भी 2021 तक ही ये वैलिड है। तो यहाँ पे तीन तरह के ऑफर के बारे में मैंने बताया। इस तरह की सेवाओं का लाभ लेना चाहते हैं तो आप लोग लाभ ले सकते हैं, जो कि केवल कॉमन सर्विस सेंटर संचालकों के लिए दिया जा रहा है। इसके अतिरिक्त आपके मन में कोई भी सवाल या फिर सुझाव हो तो भी आप लोग कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। वहीं अगर आप लोगों ने gadgets update Hindi dot com की आधिकारिक वेबसाइट पे नहीं विजिट किया है तो आप लोग यहाँ पे विजिट करें और यहाँ पे देखेंगे जो live now C S C live update का ऑप्शन दिख रहा है। यहाँ पे जो भी ऑफर के संबंधित मैंने जानकारी दिया है, जो भी अपडेट आते हैं इसी सेक्शन में आपको तत्काल प्रभाव से मिल जाएंगे। इसके अलावा केंद्र सरकार, राज्य सरकार के संबंधित सभी योजनाओं की जानकारी भी आपको इस वेबसाइट के माध्यम से मिलती रहती है। तो इस वेबसाइट पे ज़रूर विजिट करें और इसका नोटिफिकेशन बेल आइकन ज़रूर ले लें ताकि जो भी अपडेट हो आपको तत्काल प्रभाव से मोबाइल के माध्यम से दी जाए। सो thanks, जय हिंद, वंदे मातरम।